हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज जिस कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं, आप उसके क्लाइंट की लिस्ट देखिए। एक बार जब आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये किस प्रकार की कंपनी है। आप देखिए इसके client Reliance, Alstom, L L N T, K E G, I R, Kirloskar, इन सबको नाम तो इन सब का नाम तो आपने सुना ही होगा। E I L, Dresser Rand, G S P C, O N G C, G N F C, B P B P C C और ये बहुत सारे क्लाइंट हैं इस कंपनी के। तो दोस्तों ये कंपनी काम क्या करती है इसके बारे में जानते हैं। तो जो ये कंपनी है ये प्रोडक्ट बनाती है, अपने इक्विपमेंट बनाती है और उन्हीं सब का सप्लाई ये यहाँ पे करती है। अगर हम प्रोडक्ट रेंज पे जाएं तो हमें समझ में आएगा कि इनके कौन-कौन से प्रोडक्ट रेंज हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये इसके प्रोडक्ट रेंज है। देखिए प्रेशर वेसल यहाँ पे आप देख सकते हो, और प्रेशर वेसल्स ये भी हैं। सेल ट्यूब हीट एक्सचेंजर भी है इनके पास, सेल ट्यूब हीट एक्सचेंजर और फाइन ट्यूब भी हैं, यहाँ पे आप देख पाओगे। दोस्तों उसी के साथ कुछ और भी प्रोडक्ट है आपको इस लिस्ट में दिख जाएगा, जैसे कि एयर कूल्ड हीट एक्सचेंजर है यहाँ पे, और उसी के साथ कंप्रेसर ऑक्सिलरी स्कीड पैकेजिंग भी उपलब्ध है। कंप्रेसर ऑक्सिलरी स्कीड पैकेजिंग आपने देख लिया। और cooling water console gas compressor है, यानी दो दो टाइप के प्रोडक्ट, मतलब कि एक ही प्रोडक्ट दो रेंज में ये लोग उपलब्ध करवा रहे हैं। तो ये तो हो गए इनके इनके मतलब कि प्रोडक्ट रेंज मैंने जैसा कि आपको बता दिया, क्लाइंट बेस मैंने आपको दिखा दिया है। अब हम चलते हैं सीधे सीधे इसके थोड़ा सा फंडामेंटल चेक करते हैं। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, Loyal Equipment लिमिटेड एक सौ पैंसठ करोड़ की कंपनी है, एक छोटी सी मात्र कंपनी है। 24 का मार्केट सॉरी पीई है और इंडस्ट्री का पीई 48 का है, और जो पेग रेशियो है 0.98 का है, यानी अपने एक रीजनेबल वैल्यूएशन पे मिल रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। आर ओ ई आर ओ सी में कोई शिकायत नहीं देखने को मिल रही है। आप देखेंगे कि इसका जो फेस वैल्यू है वो 10 है, डेट मैनेजेबल है आप देख पाओगे, और डिविडेंड आपको पे नहीं करता। यहाँ पे जब आप ये लाइन पढ़ेंगे कि manufacturing of industrial and engineering equipment, तो आप समझ सकते हैं कि ये कंपनी काम क्या करती है। आ, लेकिन एक बात मैं भी ये बता दूं कि जो कंपनी का नेट प्रॉफिट वगैरह है वो काफ़ी ज़्यादा अप ट्रेंड में है, तो आपको टेंशन लेने की बात नहीं है। क्वार्टरली रिजल्ट पे चलते हैं, देखिए आपको दिखाई देगा सेल्स देखिए सिक्स करोड़ फिर थर्टीन करोड़, फिर इलेवन करोड़, फिफ्टीन करोड़, ऐसे करके कंपनी की सेल्स है। लेकिन बीच बीच में एक डिप जैसा दिखाई पड़ रहा है। आप यहाँ पे देखिए, इस पे नज़र डालिए, इस पे नज़र डालिए, आप देख सकते हैं। और उसी के साथ अगर आप देखेंगे तो इस पे भी आप नज़र डाल सकते हैं। तो एक थोड़ा सा डिप भी आता है, एक सिक्लिकल टाइप का व्यवहार है। क्या इसके नेट प्रॉफिट में भी ऐसा कुछ दिखाई पड़ रहा है दोस्तों? तो ये बात आपको हमें यहाँ देखनी और समझनी पड़ेगी। तो आप देखिए यहाँ पे माइनस में है, फिर प्लस में हो गया और फिर यहाँ पे माइनस में हो गया। अभी फ़िलहाल में नेट प्रॉफिट कम हुआ है। तो ये जो सिक्लियलिटी है, ये बात आपको समझनी पड़ेगी। हम ईयरली पी एन एल में चलेंगे और समझेंगे इस बात को। ईयरली पी एन एल में भी ये चीज़ें समझ में आनी चाहिए आपको। नाइन करोड़, फिर फोर्टीन करोड़, फिर इलेवन करोड़, फिर नाइनटीन करोड़, ट्वेंटी वन करोड़, फिर फोर्टी वन करोड़। उसके बाद आप देखिए घटा है थर्टी थ्री करोड़, ट्वेंटी फाइव करोड़, फिर उसके बाद थर्टी टू करोड़, फोर्टी नाइन और सिक्सटी करोड़। तो यहाँ पे तो हमें चीज़ें उतनी समझ में नहीं आ रही है, लेकिन क्वार्टरली तौर पे हमें चीज़ें समझ में आ रही है। एक बात और, नेट प्रॉफिट की अगर बात कर लें तो नेट प्रॉफिट कभी-कभी डीप में जा सकता है। आप यहाँ पे देख सकते हो माइनस में शो हो रहा है, यहाँ पे पॉइंट एट नाइन हो रहा है। तो इसका जो रिस्क है आपको ये समझना पड़ेगा कि इसमें सिक्लियलिटी दिखाई पड़ रही है साफ साफ। यहाँ पे सिक्लियलिटी देखने का मतलब है कि यहाँ पे आप देखिए कि जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है उसमें, उससे भी आप समझ सकते हो माइनस में चला गया है ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन। यहाँ पे देख सकते हैं कि 17 से गिर के सीधे आधा हो गया है, 8% चला गया है। तो और बाकी जगह तो ठीक है, लेकिन ये दो जगहों पे जो नेट प्रॉफिट है वो काफ़ी ज़्यादा कंप्रोमाइज़ हुआ है, ये बात आपको समझनी पड़ेगी। लेकिन अगर हम कहें कि दो साल से ये ठीक ठाक बना हुआ है, अभी 2024 का तो रिजल्ट आया नहीं कि मैं आपको बता दूं, लेकिन बाकी जो कंपनी ने जो परफॉर्मेंस दिखाए हैं, निवेशकों को जो पैसे बना के दिए हैं, तीन साल में छिहत्तर परसेंट सी ए जी आर के हिसाब से निवेशकों को पैसे मिले हैं। यहाँ पे हम चलते हैं इसके बैलेंस शीट पे, देखेंगे कि बैलेंस शीट में क्या कुछ है इसके पास, कंपनी के पास। आप देखिए कि थर्टीन करोड़ का रिजर्व है, बारह करोड़ की बोरोइंग है। आप यहाँ पे देखना फिक्स्ड एसेट थर्टीन करोड़ का है और कंपनी इन्वेस्टमेंट भी करती हुई नज़र आ रही है। यहाँ पे सी डब्ल्यू I P भी बीच में कर रही थी। दोस्तों ये तो हो गई कुछ पॉजिटिव बातें जो कि मैंने आपको दिखा दिया, बता दिया। लेकिन <clears throat> अब हम चलते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न पर। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में आपको कोई भी कमी नज़र नहीं आएगी। 73.53% का स्टेक है प्रमोटर के पास, पब्लिक के पास जो स्टेक है 26% का। तो एक बात जो मैंने आपको बताया कि इसमें सिक्लियलिटी है इस सेगमेंट में, इसलिए थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा। और कुछ चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कि ये कंपनी जो प्रोडक्ट बनाती है उसका प्रयोग कहाँ कहाँ पे होता है, तो यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें समझनी पड़ेगी। Stamp holder, it does design, manufacturing, supply and Erection, commissioning of process equipment and other item for oil, gas, petroleum, chemical, sugar, steel, fertilizer, power plant sector में इनके प्रोडक्ट प्रयोग किए जाते हैं। प्रोडक्ट की लिस्ट मैंने आपको बता दिया था, ये सब वही चीज़ें हैं। क्लाइंट कौन-कौन थे वो भी मैंने बता दिया था। रेवेन्यू ब्रेकअप को देख लेते हैं एक बार। रेवेन्यू ब्रेकअप पे आप नज़र डालेंगे तो।